नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study यूट्यूब चैनल पर। साथियों, जैसे जैसे Bihar Police का एग्जाम डेट नज़दीक आ रहा है, आपकी धड़कनें भी तेज हो रही है। और देखिए, आज इस क्लास में Bihar Police exam के लिए TOP 100 साइंस के क्वेश्चंस करेंगे, जनरल साइंस के TOP 100 क्वेश्चन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो साथियों, आप लोगों का पेपर जो है वो 1 अक्टूबर, 7 अक्टूबर और 15 अक्टूबर को होने वाला है। तो आज का ये क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने ऐड किया है जो कि डायरेक्टली क्वेश्चंस आपको आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। तो चलिए फिर बिना देरी किए क्लास को शुरू करते हैं। क्लास सभी साथी एक लाइक कर दीजिए, क्लास अगर पसंद आएगा तो अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। आप में से कोई भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है साइटोलॉजी कहलाता है किसका अध्ययन, यानी साइटोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है। तो साथियों ध्यान दीजिए, विज्ञान की शाखा साइटोलॉजी के अंतर्गत कोशिकाओं का अध्ययन किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कोशिकाओं का। अगला है, इनमें से किसने ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना की थी? तो देखिए, ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किसने की थी? तो राइट आंसर आएगा option number A, Joseph Fourier. साथियों, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, सीएफसी, ठीक है, यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जल बाष्प, ये सभी आदि जो हैं प्रमुख ग्रीन हाउस गैसें हैं। ग्रीन हाउस गैस ये किस पर प्रभाव डालता है? तो ग्लोबल वार्मिंग पर, यानी वायुमंडल में तापमान की जो वृद्धि है उसके लिए उसके लिए उत्तरदायी होता है ग्रीन हाउस गैसें, याद रखिएगा। और इसकी संकल्पना किसने की थी? तो जोसेफ फ्रोरियर ने। अगला है, आलू भूमिगत रूपांतरित तना होता है जिसे क्या कहा जाता है? तो देखिए, आलू जो होता है ये भूमिगत रूपांतरित तना होता है जिसे कंद कहा जाता है। करेक्ट है ऑप्शन नंबर डी। अगला है, पौधों का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी, पर्ण। अगला है, मेंडल के आनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो देखिए, प्रिंसिपल ऑफ जेनेटिक्स यानी मेंडल के आनुवांशिकता का सिद्धांत ये लैंगिक जनन पर आधारित है साथियों, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी। भ्रूण किस में मिलता है? तो देखिए, भ्रूण ये किस में मिलता है? तो याद रखिएगा बीज से, करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए, आज का जो क्लास है बिल्कुल सुपर फास्ट करवाएंगे क्योंकि अभी आपके पास समय बहुत कम है, ऐसे में आपको कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस पढ़ने हैं। अगला क्वेश्चन है, एड्स विषाणु या एड्स वायरस के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा कौन सी है? तो देखिए, एड्स वायरस के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई जो दवा है वह है साथियों जिडोवुडिन यानी A Z T, option number A correct होगा। एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना चाहिए? तो ध्यान से देखिए, एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना चाहिए? याद रखिएगा 45 ग्राम, ऑप्शन नंबर डी।
मधुसूदनी अंतस्राव यानी हनी बी एंडोक्रोसिन फ्लूइड, देखिए ये क्या है? तो साथियों मधुसूदनी अंतस्राव ये क्या है? तो ये एक पेप्टाइड है, याद रखिएगा। क्या है? तो peptide. Option number C right answer होगा। अगला बीएमडी परीक्षण किया जाता है किसके पहचान के लिए? तो देखिए बीएमडी परीक्षण कराया जाता है साथियों, याद रखना बीएमडी परीक्षण ये ऑस्टियोपोरोसिस के लिए कराया जाता है। करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी। ऑस्टियोपोरोसिस जो कि वयस्कों में होता है, यह हड्डी की, हड्डी में होने वाला एक बीमारी है। जिस तरह बच्चों में रिकेट्स होता है उसी तरह वयस्कों में यह ऑस्टियोपोरोसिस नामक बीमारी होता है, याद रखिएगा। अगला है गोल्डन धान में सर्वाधिक मात्रा में क्या होता है? तो देखिए जो गोल्डन धान होता है इसमें सर्वाधिक मात्रा में क्या होता है? तो याद रखिएगा vitamin A. Option number A right answer होगा। अगला है एजोला बहुधा जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसका सहचारी क्या होता है? तो ध्यान से देखिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। एजोला बहुधा जो कि जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है और इसका सहचारी क्या होता है? तो याद रखिएगा नील हरित शैवाल। करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए। निपेंथिस खासियाना यानी घटपर्णी नामक दुर्लभ एवं आपातीय पौधा ये कहाँ पाया जाता है? तो देखिए निपेंथिस खासियाना घटपर्णी नामक दुर्लभ एवं आपातीय पौधा जो है ये मेघालय में पाया जाता है साथियों, याद रखिएगा। ये जो घटपर्णी पौधा होता है ये एक प्रकार का मांसाहारी पौधा होता है, याद रखना, ठीक है, यानी कीट खाने वाला पौधा। एक खाना पकाने का बर्तन काला है क्यों? देखिए खाना पका, पकाने का बर्तन काला है क्योंकि देखिए काला होना चाहिए ताकि आप सभी को पता है साथियों, क्योंकि काला पदार्थ जो है ये उष्मा का अच्छा अवशोषक होता है, यानी काले पदार्थ अधिक गर्मी को अवशोषित करता है। करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। इसीलिए खाना पकाने का बर्तन जो है वो काला होना चाहिए नीचे से। अगला क्वेश्चन है, यदि एक हीटर का तार दो समान भागों में कट जाता है और हीटर में केवल एक भाग का उपयोग किया जाता है तो गर्मी कितनी उत्पन्न होगी? तो भाई करेक्ट आंसर हो जाएगा दो गुनी, याद रखना, ठीक है। मान लेते हैं अगर आपका 1000 वाट के कोयल का तार है, ठीक है, 1000 वाट का कोयल है, इस तार को अगर आधा काट के केवल आधा का उपयोग किया जाए तो 1000 वाट का जो कोयल का वायर है ये 2000 वाट का हो जाएगा, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, मानव रक्त प्लाज्मा में प्राय पानी की प्रतिशत मात्रा में कितनी भिन्नता होती है? तो राइट आंसर है साथियों 80 to 82 percent, option number C. निम्नलिखित में से चूना पत्थर का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए चूना पत्थर होता है साथियों कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3, यानी करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, पॉलीथीन की थैलियों को नष्ट नहीं किया जा सकता है क्योंकि ये बनी होती है किससे? तो ध्यान से देखिए पॉलीथीन की थैलियों को नष्ट नहीं किया जा सकता है क्योंकि वे बनी होती है साथियों विशेष प्रकार की पॉलीमर से, ऑप्शन नंबर सी।
चिकित्सक परामर्श देते हैं कि हमें अपना भोजन वनस्पति घी की अपेक्षा तेल में बनाना चाहिए, क्यों? तो देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखिएगा। चिकित्सक परामर्श देते हैं कि हमें अपना भोजन वनस्पति घी की अपेक्षा तेल में बनाना चाहिए, क्योंकि तेल में क्या होता है ना, तो तेल में जो होता है साथियों असंतृप्त, याद रखिएगा तेल में असंतृप्त वसाएं होती हैं जिससे कम हानि पहुंचता है। तो राइट आंसर आएगा option number A. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आरडीएक्स का अन्य नाम है? तो साथियों देखिए आरडीएक्स यानी रिसर्च डेवलपमेंट एक्सप्लोसिव, और आरडीएक्स का अन्य नाम होता है साइक्लोनाइट। आरडीएक्स एक प्रकार का विस्फोटक होता है, ये आप सभी को पता है। अगला है, स्वचालित इंजनों में कौन सा एक हिम निरोधी के रूप में प्रयुक्त होता है? तो ध्यान से देखिए स्वचालित इंजनों में इनमें से किसका एक हिम निरोधी के रूप में प्रयुक्त करते हैं? तो इथिलीन ग्लाइकोल का। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। खनिज क्या है? तो साथियों खनिज क्या है देखिएगा, खनिज जो है एक अकार्बनिक ठोस है, ऑप्शन नंबर बी। एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का कार्य क्या होता है? तो देखिए एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का कार्य होता है न्यूट्रॉन की गति को कम करना, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल पकाने के लिए उपयोग में लाया गया? तो देखिए इनमें से कौन सा एक रसायन है जिसका प्रयोग फल पकाने के लिए किया जा सकता है? तो राइट है option number B calcium carbide का। देखिए कैल्शियम कार्बाइड पर जब जल डालते हैं तो साथियों एसिटिलीन गैस प्राप्त होता है और एसिटिलीन गैस से फल को पकाया जाता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी एक वायु प्रदूषक गैस है जो कि जीवाश्म ईंधन के जलने के बाद उत्पन्न होता है, यानी जलने के स्वरूप उत्पन्न होता है? तो राइट है साथियों sulphur dioxide gas, option number D. Asbestos को कारोबारी प्रयोग के लिए अब प्राथमिकता नहीं दी जाती है, क्यों? तो राइट आएगा क्योंकि इससे फेफड़ों का कैंसर हो जाता है, इसीलिए। अगला, निम्नलिखित में से किसके निर्माण में फिनॉल का उपयोग किया जाता है? तो साथियों फिनॉल का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? तो बेकेलाइट के निर्माण में, ऑप्शन नंबर डी। जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तब हम क्या कहलाते हैं? तो साथियों याद रखिए जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तब हम द्वितीय उपभोक्ता कहलाते हैं, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, जीवित प्राणी विभिन्न जीवन प्रक्रियाओं के लिए किस ऊर्जा का उपयोग करते हैं? तो देखिए जीवित प्राणी विभिन्न जीवन प्रक्रियाओं के लिए किस प्रकार की ऊर्जा का उपयोग करते हैं? तो राइट आंसर है साथियों रासायनिक ऊर्जा का, ऑप्शन नंबर ए। भारतीय जंगली गधा अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ध्यान से देखिएगा भारतीय जंगली गधा अभयारण्य ये कहाँ स्थित है? तो गुजरात में, ऑप्शन नंबर डी। अगला है मस्तिष्क। देखिए इनमें से कौन मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी को सुरक्षा कवच प्रदान करता है? तो याद रखिएगा मेनिंजिस। साथियों मेनिंजिस जो होता है यह मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी को सुरक्षा कवच प्रदान करता है। बिच्छू का विष कहाँ पर होता है? ध्यान से देखिएगा, याद रखना साथियों बिच्छू का विष डंक में होता है, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियां मर जाती है, क्यों?
तो देखिए जैसे ही जल से बाहर निकालते हैं मछलियों को, मछलियां मर जाती हैं, क्योंकि मछलियां जो है गिल्स यानी गलफड़ों के माध्यम से सांस लेती है, जो कि केवल जल में ही संभव है, और पानी से जैसे ही बाहर निकाल देंगे वे सांस नहीं ले पाएंगे। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आएगा, वे सा-, सांस नहीं ले पाती है। अगला है निरिसंस प्राणी कौन सा है? तो इनमें से कौन सा एक निरिसंस प्राणी है? तो देखिए करेक्ट आएगा कछुआ, ऑप्शन नंबर डी। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं किसमें? तो डॉल्फिन जो कि स्तनधारी वर्ग में आते हैं, राइट आएगा ऑप्शन नंबर डी स्तनी। निम्न में से कौन सी घटना प्रकाश के अपवर्तन के कारण नहीं होती है? तो ध्यान से देखिए साथियों, इनमें से कौन सी घटना है जो प्रकाश के अपवर्तन के कारण नहीं होती है? राइट आएगा ऑप्शन नंबर डी लाल विस्थापन। अगला है, निम्न में से किस विटामिन को हार्मोन भी माना जाता है? तो ध्यान से देखिएगा इनमें से वो कौन सा विटामिन है साथियों जिसको हार्मोन भी माना जाता है? तो राइट आएगा विटामिन डी को, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, मानव वृक्क अश्मरी में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक कौन सा है? यानी मानव वृक्क अश्मरी में कौन सा रासायनिक यौगिक पाया जाता है? तो करेक्ट आएगा, देखिएगा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, calcium oxalate, option number B. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक उर्वरक नहीं है? देखिए यूरिया भी है, सुपर फॉस्फेट भी है और पोटासियम नाइट्रेट भी है, लेकिन सोडियम सल्फेट जो है ये साथियों रासायनिक उर्वरक नहीं है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। लेंस किससे निर्मित होते हैं? तो लेंस जो होता है ये फ्लिंट कांच से बनाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। एस्बेस्टस किससे बनती है? तो देखिए एस्बेस्टस किससे बनती है? तो कैल्शियम और मैग्नीशियम से, ऑप्शन नंबर ए। किस कारण से स्टोन कैंसर होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए स्टोन कैंसर किसके कारण से होता है? तो याद रखिएगा अम्ल वर्षा के कारण। अम्ल वर्षा जो कि SO2 और NO2 के प्रदूषण के कारण उत्पन्न होता है। कास्ट स्पिरिट क्या होती है? यह भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो कास्ट स्पिरिट मेथिल अल्कोहल को कहा जाता है या मिथाइल अल्कोहल को, याद रखिएगा साथियों। अगला है, कांच का पीला रंग किस पदार्थ के कारण होता है? तो देखिए कांच का पीला रंग फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है, याद रखिए ऑप्शन नंबर डी। धूप के चश्मा में किस लेंस, धूप के चश्मा के लेंस में किस कांच का उपयोग किया जाता है? तो ध्यान से देखिए धूप के चश्मा के लेंस में किस कांच का उपयोग किया जाता है? तो क्रुक्स कांच का, क्रुक्स ग्लास का। अगला क्वेश्चन है, एक फेदम बराबर होता है कितना? तो याद रखना एक फेदम बराबर होता है छः फीट। साथियों फैदोमीटर से समुद्र की गहराई को मापा जाता है और एक फेदम बराबर छः फीट होता है। एक न्यूटन किसके बराबर होता है? तो देखिए एक न्यूटन बराबर होता है टेन का पावर सिक्स डाइन। साथियों याद रखिएगा डाइन भी बल का सीजीएस इकाई है, जिस तरह न्यूटन बल का एसआई मात्रक है उसी तरह डाइन भी बल का सीजीएस इकाई है, तो option number B correct answer हो जाएगा। आज का अगला क्वेश्चन है, पानी का अपवर्तनांक कितना होता है? तो ध्यान से देखिए, पानी का अपवर्तनांक कितना होता है, तो 1.33। याद रखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है, विटामिन डी का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए विटामिन डी का आविष्कार किया था साथियों हॉपकिंस ने, option number D correct answer हो जाएगा। हल्दी में पीला रंग का कारण क्या है? यानी हल्दी में जो पीला रंग पीला रंग होता है वो किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो करेक्ट आएगा कुरकुमिन की उपस्थिति के कारण, ऑप्शन नंबर बी। समुद्री जल का पीएच मान कितना होता है? तो ध्यान से देखिए, समुद्री जल का पीएच मान होता है 8.4, जो कि क्षारीय प्रकृति का होता है। पारा का निम्नतम हिमांक कितना होता है? तो पारा जो होता है मरकुरी, पारा का निम्नतम हिमांक कितना होता है? तो याद रखिए माइनस उनतालीस डिग्री। ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? तो देखिए जैसे ही विटामिन सी को गर्म किया जाता है उसमें जो विटामिन होता है वो नष्ट हो जाता है साथियों, याद रखिएगा option number C vitamin C. अगला, भोजन निगलने और श्वसन का कौन सा समान अंग है? तो भोजन को निगलने और सांस लेने के लिए कौन सा एक समान अंग है? तो देखिए करेक्ट आएगा ग्रसनी, ऑप्शन नंबर ए। आंख में संकेंद्रण होता है किसके द्वारा? तो साथियों आंखों में जो संकेंद्रण होता है याद रखिएगा रेटिना की आगे पीछे की गति के द्वारा होता है, राइट है ऑप्शन नंबर सी। लैंडफिल से कौन सी मुख्य गैस उत्सर्जित होती है? तो ध्यान से देखिएगा लैंडफिल से कौन सी मुख्य गैस उत्सर्जित होती है? तो करेक्ट आएगा मीथेन, ऑप्शन नंबर बी। अगला है क्वांटम संख्या जो किसी कक्षा में अंतरिक्ष में अभिविन्यास की दिशा को विनिर्दिष्ट करता है वह संख्या कौन सी है? तो याद रखिएगा क्वांटम संख्या जो किसी कक्षा में अंतरिक्ष में अभिविन्यास की दिशा विनिर्दिष्ट करता है वह कौन सी संख्या है? तो याद रखिएगा चुंबकीय क्वांटम संख्या, ऑप्शन नंबर सी। अगला, यदि जल को 10 डिग्री से 0 डिग्री तक ठंडा किया जाए तो क्या होगा? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए, जल का आयतन 4% तक को तो कम होगा और फिर बढ़ेगा। ठीक है, याद रखिएगा क्योंकि देखिए जल का घनत्व अधिकतम होता है 4 डिग्री पर और जल का आयतन सबसे कम होता है 4 डिग्री पर, याद रखना। आज का अगला क्वेश्चन है फ्लोरिकल्चर विज्ञान का संबंध किससे है? तो याद रखिए फ्लोरिकल्चर का संबंध किससे है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फूलों के संवहन से, ऑप्शन नंबर बी। अगला है कार्बनिक यौगिकों के सूक्ष्म जीवों द्वारा धीरे धीरे अपघटित होने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? तो देखिएगा कार्बनिक यौगिकों के सूक्ष्म जीवों द्वारा धीरे धीरे अपघटित होने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? तो साथियों किण्वन, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है केचुए में कितनी जोड़ी हृदय होते हैं? देखिए केचुआ जो होता है साथियों इसमें 4 जोड़ी हृदय होता है, याद रखना, यानी 8 हृदय। आज का अगला क्वेश्चन है निम्न में से अफीम देने वाला पौधा कौन सा है? यानी अफीम इनमें से किस पौधे से प्राप्त किया जाता है? तो करेक्ट आएगा option number C Papaver semi somniferum से। अगला क्वेश्चन है जिराफ की गर्दन का लंबा होना किस सिद्धांत को व्यक्त करता है? तो याद रख, देखते हो ना जिराफ का गर्दन काफी लंबा होता है, यह किस सिद्धांत को व्यक्त करता है? तो याद रखिएगा लेमार्कवाद को, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है देखिए सिलिकोसिस रोग ये किसको प्रभावित करता है? तो साथियों सिलिकोसिस नामक रोग, सिलिकोसिस नामक रोग जो है ये लंग्स यानी फेफड़े को प्रभावित करने वाला एक रोग है। तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए फेफड़ों का। निम्न में से किसे जीन थेरेपी का पिता कहा जाता है? तो देखिए ध्यान से देखिएगा, जीन थेरेपी का पिता किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा विलियम एफ एंडरसन को। विलियम एफ एंडरसन जिनको जीन थेरेपी का पिता कहा जाता है। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा साथियों, सूर्य की किरणों की तीव्रता को मापने वाले उपकरण को एक्टिनोमीटर कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी एक्टिनोमीटर। मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र कौन सा है? तो याद रखिएगा मानव मस्तिष्क में बुद्धि बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र होता है सेरेब्रम। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, किस भारी धातु की विषमता यकृत सिरोसिस पैदा करती है? यानी इनमें से किस भारी धातु की विषमता से यकृत में सिरोसिस नामक बीमारी होती है? तो याद रखिएगा कॉपर की विषमता से, ऑप्शन नंबर एक कॉपर। अगला, निम्न में से अस्थायी कण कौन सा है? तो ध्यान से देखिएगा साथियों, देखिए इनमें से कौन सा एक अस्थायी कण है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, माफ करना, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और अल्फा कण, ये सभी तो स्थायी कण है, लेकिन न्यूट्रॉन अस्थायी कण है। याद रखिए न्यूट्रॉन इस ये आवेशीन होता है, इसमें ना तो धनावेशित, ये तो ये ना तो धनावेशित कण है और ना ही ऋणावेशित कण है। तो option number C correct answer हो जाएगा। तो साथियों अगला क्वेश्चन है, सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक ने या वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? सेल यानी कोशिका का नाम सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B Robert Hooke ने। साथियों रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज भी की थी, याद रखिएगा। अगला है, कौन सा अंगक प्राय जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता है? तो ध्यान से देखिए जंतु कोशिका में गोल्जिकाय, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया और लवक ये दोनों तो होता है, लेकिन केवल लवक नहीं होता है, याद रखिएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलेगा आज का अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? तो देखिए इनमें से कौन सा कोशिकांग है जो कि डीएनए रखता है? तो करेक्ट आएगा माइटोकॉन्ड्रिया। अगला है कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो साथियों कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र यह हैदराबाद में स्थित है। राइट है ऑप्शन नंबर ए। कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? तो देखिए कोशिका की आत्महत्या की थैली माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो साथियों देखिए न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा ब्राउन ने, रॉबर्ट ब्राउन ने। अगला कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? तो देखिए कैप्सूल का जो आवरण होता है वो साथियों स्टार्च का बना होता है, ऑप्शन नंबर ए। शहद का प्रमुख घटक क्या होता है?
तो देखिए शहद का प्रमुख घटक क्या होता है? फ्रक्टोज होता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अगला, निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है कौन? तो इनमें से सबसे अधिक ऊर्जा कौन प्रदान करता है? तो कार्बोहाइड्रेट करेक्ट आएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? तो देखिए दाल, दाल, दूध और मांस, इन तीनों में प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है, लेकिन चावल में प्रोटीन नहीं पाया जाता है क्योंकि चावल कार्बोहाइड्रेट का स्रोत होता है। विटामिन शब्द को किसने प्रतिपादित किया था? तो राइट आंसर होगा साथियों ऑप्शन नंबर ए फंक ने, सी फंक ने। निम्नलिखित में से किसमें ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? तो इनमें से किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? देखिए प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा, इन तीनों से ऊर्जा प्राप्त होती है, लेकिन विटामिन से ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। राइट आएगा option number A. Vitamin C का रासायनिक नाम क्या है? तो ध्यान से देखिए विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक अम्ल साथियों, इसको हिंदी में बोलते हैं प्रति स्कर्वी अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? तो देखिए मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? याद रखिएगा पचास प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मछलियों के यकृत में या मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो याद रखिएगा विटामिन डी की, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? तो दांतों की विकृति का संबंध इनमें से किस तत्व से है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, फ्लोरीन का, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। फ्लोरीन के कारण ही दांतों का क्षय प्रारंभ होता है साथियों। अगला, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए पोटासियम। पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? तो करेक्ट आएगा लोह तत्व की यानी आयरन की, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ईईजी से जिस अंग की कार्य प्रणाली प्रकट होती है वह क्या है? तो देखिए ईईजी से किस अंग की कार्य प्रणाली प्रकट होती है? तो मस्तिष्क की, ब्रेन की। हृदय नहीं, हृदय हृदय का होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ईसीजी होता है, ये ईईजी जो कि मस्तिष्क से संबंधित है। अगला है केसिन दूध क्या होता है? तो देखिए केसिन दूध ये प्रोटीन होता है साथियों, ऑप्शन नंबर बी। मानव शरीर के या मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद कौन करता है? तो राइट है vitamin A, option number A. Next है कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त रेडियो आइसोटोप कौन सा है? तो ध्यान से देखना, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त रेडियो आइसोटोप है कोबाल्ट 60, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा रोग संक्रामक रोग है? तो देखिए राइट आएगा option number B diphtheria. Diphtheria जो कि एक संक्रामक रोग है। छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो याद रखना छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो विटामिन सी। नेक्स्ट है मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर सी बीस। देखिए दूध का जो दांत होता है साथियों, दूध के दांतों की संख्या होता है बीस, जो कि एक बार बाल अवस्था में टूट जाता है, दोबारा विकसित होता है। तो यही दो बीस दांत जो है दूध के दांत, ये मनुष्य के जीवन काल में दो बार विकसित होता है। अगला, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? याद रखिएगा छोटी आंत में, ऑप्शन नंबर सी। मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? तो ध्यान से देखिएगा, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? तो देखिए ट्रिप्सिन भी पाचक एंजाइम है, पेप्सिन भी, टाइलिन भी, ग्रेस्ट गैस्ट्रिन नहीं है, गैस्ट्रिन तो एक प्रकार की बीमारी है। अगला है, मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोनों में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को विनियमित करता है? तो राइट आएगा साथियों ऑप्शन नंबर डी, परावटु हार्मोन, याद रखिएगा, जो कि याद रखिएगा रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को विनियमित करता है। मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? तो लगभग बत्तीस फीट, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? तो पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? याद रखिएगा एंजाइम की, ऑप्शन नंबर डी। अगला, निम्नलिखित में से किस अम्ल की उपस्थिति मानव पेट में होती है? तो देखिए इनमें से किस अम्ल की उपस्थिति मानव के पेट में होती है? याद रखिएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की, option number C correct answer है। तो साथियों फटाफट से सभी साथी क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए। आपको क्लास कैसा लगा है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। आप सभी साथियों को ऑल the best, अच्छे से पेपर कर कर आना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम साथियों।